आज आखे लिए एक टर्किश मीठा बनाने जा रही हूं जो के टर्किश संबाली क्या जाता है इसमें हम इस्तमाल करेंगे एक कप सूजी समुलीना आधा कप चीनी ग्रेनुलेटेट मोटी ही हो मरी करने की जरूर नहीं और साथ में आधा कप दूद्ध और हाफ टी स्पून से कद्रे थोड़ा सा ज्यादा बेकिंग सूटा तो चले आएं इन सबको मिक्स करते हैं और एक घंटे के लिए इसको रेस्ट देंगे एक कप सूजी जाने लिटेड आधा कप चीनी आधा कप दूद्ध और आपकी स्पून से कद्रे थोड़ा से ज्यादा बेकिंग सूटा अब हमें इन सबको पैसिला से मिक्स करेंगें अब हम इसको अची तरह ये विक्स हो चुका है इसको हम एक घंटे तकरीपन छोड़ देंगे सेट हो जाएगा और ये थोड़ा पक लिक्विड नजर आ रहा है हमें तूद का ये जजब हो जाएगा जब ये जब हो जाए और आपको थोड़ी इसमें स्मूथ लुका जाएगी तो इसको हम इसमें बेकिंग पैन में डॉलना हो जाएगा इसको बडाओ ये इसको लेंगे तो जैसे आगे मेने हनी कों बनाई कों बनाए था ते अर उसको ब्लाा था इसी तरह हम सिरप त्यार करेंगे उसे आपके सांगे अभी उसमें बनाओगी क्योंकि फिर बहुत मीठा हो जाता है, अगर केसी को बहुत मीठा पसंद है, तो वो पूरा कफ भी इसमाल कर सकता है, तो हम एक कप छीनी और इसमें गेर कफ पानी टानेंगे, और इसको छीनी हल होने तक अबालेंगे, उसके बाग हम इसको 15 मिन तक हल की आज पकने देंगे, और ज़न उसके बाद तारने से पहसे हमें इसमें, कादव और लीमू करस इसमाल करेंगे, अपर इसको जख लेंगे, क्योंकि थोड़ा सा उचिन लीमू काटेस आना ते है, अगर आपको मैसूस हो, लीमू काटेस नहीं आया तो थोड़ा सा और यूज कह सकते हैं, तो और ज़िटी साव होरा से सुले को, हमें इसको ढूड़ा सुले को पोरा सा नहीं हो, scope रहें है, में थोड़ा क property, मुंपके, और लीमू सा नहीं के पाट्रा में सेलेगा कैंगे, और इसको अवाचिना शुमस करेंगे, र этой हाएं ङोगरा को भीमू हम मैं, दोफने हम जोगी अब मिक्स्चर को पैन के अंदर सेट करते हैं अब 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 आपिन का साइज बोग है इसके पताबिक इसकी हमटाई बनेगे तो आप अदर इस से थोड़ा मोटा रखना जाते हैं तो पैने छोटा मेला इसमार करें इसको इकुली स्प्रेट करें ताकि इसकी तैस एक जैसी हो अब आम इस पर कट सिलका के कोई साभी डिजाइन आप कर सकते हैं अब आप सेट करेंगे तो अब आप गोल्डन ब्राउन होने तक हम इसको बेक करेंगे तर बेक होने के बाद वाद इसको देखनें अब इसको आप नीचे से थोड़ा साथ देखेंगे कि थोड़ा कटरा जाए तो अब ये तियार देखेंगे है अच्छा इसको हमने गरन पे ही जो सिर्फ है हमने त्यार किया हो उसको पुंदेलना है हम अच्छा इसको अच्छा अच्छा थेंदा होना चाहिए अब जगा पर अब आप सब को पसंद आएगा बच्चे भी जोए करेंगे और बड़े भी ट्राइज रूड कीजिए गए और सिरफ में आप लीमो का थोड़ा जाइका आना चाहिए पलका सब फ्लेवर करें और फिर हमें बताईगे का कैसा बना हमारे चैनल को सब्सक्राइब पर ना भूदियेगा थाइस तो मचें बड़ा फिर अब आप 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 का बाल का आपंप अफ्लेवर का अबसों झाल झाल